खरीदें 2018 त्रिकाल संहिता और जानें साल 2018 का विस्तृत फलादेश, उपाय, सफलता और समृद्धि के सूत्र।
नमस्कार, आप देख रहे हैं astrosage टीवी और मैं हूं आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक। सबसे पहले आप सभी को नववर्ष 2018 की हार्दिक शुभकामनाएं। हम आशा करेंगे कि आपका यह वर्ष प्रत्येक वर्षों की भांति और उनसे भी आगे बढ़कर रहे, अर्थात आप फूलें फलें, तरक्की करें, प्रसन्नता पाएं, अपनों का प्रेम पाएं, मनचाही मुराद पाएं और जीवन में तरक्की के पथ पर आगे बढ़ें। आज हम बात करेंगे मासिक राशिफल जनवरी 2018 की, लेकिन हम आगे बढ़ें उससे पहले यदि अभी तक भी आपने हमारे YouTube channel AstroSage TV को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी कीजिए और अपने भविष्य से जुड़ी समस्त प्रकार की जानकारियां पाने के लिए डाउनलोड कीजिए astrosage कुंडली ऐप को। तो आइए जानते हैं जनवरी 2018 का मासिक राशिफल। मकर राशि, इस माह में जो भी कार्य करने की योजना बना रहे हैं वो आपकी सफल हो सकती है तथा आत्मविश्वास के साथ किसी कार्य में सफलता प्राप्त होने की अच्छी संभावना बन रही है। परंतु शनि के धनु राशि में गोचर करने के कारण भागदौड़ तथा तनावपूर्ण स्थितियों में ही आपका कामकाज हो पाएगा। आर्थिक दृष्टिकोण से माह आपके लिए बेहतर होगा। साथ ही यदि आप अपनी मंजिल प्राप्ति के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आपको प्राप्त होने की इस माह में अच्छी स्थिति बन रही है। आपको अपने परिवार वालों का सहयोग भी प्रत्येक कार्य में मिलेगा, क्योंकि मंगल का तुला राशि में गोचर हो रहा है, इसलिए स्थितियां बेहतर हो सकती हैं। घर परिवार का सहयोग आपको प्राप्त होता रहेगा। साथ ही आपके मित्र भी आपको अपना सहयोग प्रदान करेंगे। ऐसे में आप उनसे अच्छा लगाव रखने का प्रयास करें। स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और आप अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत भी रहें ताकि आने वाले समय में भी कोई दिक्कत ना हो। करियर के दृष्टिकोण से माह आपके लिए लाभदायक होगा। जो भी काम करेंगे उसमें भाग्य भी साथ देगा। आपको माह के अंत तक अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है। भाग्य उन्नति का योग भी बन रहा है। आप अपने कार्यों को सुचारू ढंग से आगे बढ़ाने में सफल होंगे, परंतु किसी से वाद विवाद में ना उलझें। अपने कार्यों को आगे रखकर उन्हें पूरा करने का प्रयास करें। छोटी मोटी बातों पर किसी से कहा सुनी हो सकती है, ऐसे में सचेत रहने का प्रयास करें। यदि बात करें पारिवारिक जीवन की तो घर परिवार में सबके साथ अच्छा संबंध रहेगा। गुरु का तुला राशि में गोचर होने से घर परिवार की अच्छी स्थिति रहेगी। संतान पक्ष से कुछ तनावपूर्ण स्थिति हो सकती है और उनको लेकर मन आपका अशांत हो सकता है। ऐसे में उनसे बातचीत कर संबंधों को सामान्य बनाने का प्रयास करें। माता पिता से संबंध अच्छे रहेंगे, इसलिए उनका आशीर्वाद भी प्राप्त करें और उनका आदर करते रहें, साथ ही उनकी सेवा भी करें। ये आपके लिए लाभदायक रहेगा। आप अपनी स्थिति व परिस्थिति के अनुसार घर परिवार के साथ अच्छा सामंजस्य बनाकर आगे चल सकते हैं। करियर में भी घर परिवार का सहयोग प्राप्त होगा। यदि आप व्यवसायी हैं तो उसमें आपके घर परिवार वालों का सहयोग प्राप्त कर सकते हैं। यदि बात करें आपके आर्थिक जीवन की तो इस माह में आर्थिक दृष्टिकोण से आपका समय बेहतर होने की संभावना दिखती है, क्योंकि तुला में मंगल का गोचर होने से काम का संबंधित आर्थिक लाभ प्राप्त होने की अच्छी संभावना दिख रही है।
धन, अचल संपत्ति आदि भी प्राप्त हो सकती है। यदि कोई प्रॉपर्टी की डील चल रही है तो इस माह के अंत तक वो सफल हो सकती है। आप अपने सभी संबंधियों से लगाव थोड़ा देखभाल कर रखें ताकि पैसों का लेन देन में कोई दिक्कत ना हो। धन हानि के योग भी थोड़े बनते हैं और इस माह में आपको धन के नुकसान होने की भी संभावना दिख रही है, इसलिए धन को संचय कर अपने कार्यों को करने में सफलता प्राप्त करने का प्रयास करें। यदि बात करें आपके प्रेम व वैवाहिक जीवन की, तो प्रेम संबंधों में कुछ नुकसान हो सकता है। आप जिस किसी से प्रेम करते हैं उनसे सतर्क रहने का प्रयास करें, क्योंकि हो सकता है आपको उनका सहयोग प्राप्त ना हो और आप मानसिक अशांति व तनावपूर्ण स्थिति में आ जाएं। यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो उनसे अपने मन की बात करें, उनके साथ बैलेंस बना कर रहें, लेकिन इस माह में किसी भी तरह का प्रपोजल उनके सामने ना रखें तो बेहतर होगा। आपके प्रियतम को लेकर खर्चों का योग बन रहा है। हो सकता है उन्हें कहीं आप घुमाने के लिए ले जाएं जिससे आपके खर्चे कुछ ज़्यादा हों, या हो सकते हैं कि उनके पर्सनल कार्यों को लेकर आपके खर्चे हों अथवा स्वास्थ्य को लेकर भी खर्चे कर सकते हैं। ऐसे में आपको सावधानियां बरतनी चाहिए। यदि आप विवाहित हैं तो जीवन साथी से तनाव की स्थिति को टालने का प्रयास करें। लड़ाई झगड़े तथा अलगाव की स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। ऐसा भी हो सकता है कि इस माह में आप अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी चिंता जताएं और उन्हें अपने कार्यों से भी दूर करना पड़ सकता है। आपको उनके साथ मित्रवत व्यवहार करना चाहिए, तभी आपका रिश्ता अच्छा रहेगा। यदि बात करें स्वास्थ्य की, तो इस माह में स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से स्थितियां कुछ तनावपूर्ण रह सकती हैं, क्योंकि राहु का कर्क में गोचर होने से स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से ये अच्छी स्थिति नहीं है। आपको अथवा आपके जीवन साथी को लेकर स्वास्थ्य की समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। किसी भी तरह की समस्या उत्पन्न होने पर उस समय से उसका उपचार करना ही बेहतर विकल्प होगा। उपाय के रूप में शनिवार के दिन तिल के तेल का दीपक पीपल के पेड़ के नीचे या शनि मंदिर में जलाने से स्थितियां बेहतर होंगी तथा शनिवार के दिन काली चीज़ों का दान करने से भी लाभ प्राप्त होगा। काले वस्त्रों से परहेज करें, यही आपके लिए बेहतर रहेगा। आप पक्षियों को या बेजुबान जानवरों की सेवा भी कर सकते हैं। तो ये था जनवरी 2018 का मासिक राशिफल। हमारे इसी भी तरह अन्य वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए astrosage टीवी को, जो हमारा यूट्यूब चैनल है। और आप अपने जीवन से जुड़ी, अपने भविष्य से जुड़ी किसी भी समस्या को जानने के लिए डाउनलोड कीजिए astrosage कुंडली ऐप को। आप सभी के लिए नववर्ष का ये नव मास सुमंगलदायी हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक।